जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आप लोगों का Airforce का एग्ज़ाम आ चुका है, अब बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, तो हमें कई सारे क्वेश्चनों के शॉर्ट ट्रिक मालूम होने चाहिए, क्योंकि वहाँ एग्ज़ाम टाइम में हमारे पास टाइम बहुत ही शॉर्ट रहेगा। तो हम कैसे, कुछ क्वेश्चन हमारे पास ऐसे हैं जो दिखते बहुत बड़े बड़े हैं, लेकिन हम लोग इसको विद इन टू सेकेंड या फाइव सेकेंड क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चनों के लिए हमारे पास कुछ शॉर्ट ट्रिक्स हैं, हम उसी शॉर्ट ट्रिक को सीखेंगे और ऐसे क्वेश्चनों को क्या करेंगे, सेकेंडों में उड़ा देंगे। तो देखिए, जैसे आपको एक क्वेश्चन ऐसा जनरली खूब पूछा जाता है कि आपको कोई फोर्स गिवन होगा, एक मास गिवन होगा, एक मास गिवन होगा, और इन दोनों किसी एक मास पे फोर्स पूछ लेगा या फिर एसिलरेशन पूछ लेगा। अगर ऐसे क्वेश्चनों में एसिलरेशन पूछता है तो भाई को देखो कुछ करना नहीं है, अगर एसिलरेशन पूछता है तो हमें कुछ करना नहीं है, जो फोर्स गिवन हो उस फोर्स से टोटल मास को आप लोगों को क्या कर लेना है, डिवाइड कर लेना है। उस फोर्स से टोटल मास को क्या कर लेना है, डिवाइड कर लेना है। ये आपको एसिलेशन दे देगा, यानी एसिलेशन कितना आ जाएगा भाई, वन। अगर फोर्स आपको पूछ रहा है क्यू पर पी के द्वारा कितना लगेगा, तो कुछ करना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जिस मास पे पूछता है उसका मास लिख लेना है और ऊपर वाले एसिलरेशन को लिख लेना है, और हमारा आंसर क्या करेगा, आ जाएगा। अगर ऐसे ही हम दूसरा क्वेश्चन देखें, अगर आप में मान लेते हैं इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई एक ऐसा मास गिवन हो, किसी बॉक्स पे रखा हो और एक मास ऐसे लटक रहा हो, और आपको क्या एसिलरेशन पूछ ले या टेंशन पूछ ले। अगर जैसे कि दोस्तों यहाँ पे एसिलरेशन पूछ रहा है तो हमें कुछ करना नहीं है, जो मास आपका क्या कर रहा हो, लटक रहा होगा, बस उस मास को आप लिखिए, उस मास को लिखिए, जी का मल्टीप्लाई करके दोनों मासों को ऐड कर दीजिए, दोनों मासेस को नीचे क्या कर लीजिए, ऐड कर लिए। ऐसे आपके डायरेक्टली हमारे क्या करेंगे, आंसर आपका क्या हो जाएगा, फाइंड आउट हो जाएगा, डायरेक्टली हमारा ऐसे आंसर आ जाएगा। तो आंसर हमारा जी बाई थ्री, यानी कि कितना आंसर आ जाएगा, थ्री पॉइंट थ्री थ्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर हमारे पास ऐसा क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन हम लोग क्या है, जनरली क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत सारा टाइम लगाते हैं और बहुत टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है, लेकिन मैं इसके लिए एक शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, आप उस ट्रिक का यूज़ करेंगे, विद इन फाइव सेकेंड आपका आंसर क्या करेगा, आ जाएगा। सिर्फ ट्रिक क्या है देखिए, आपको केवल एक ऐसा फोर्स याद कर लेना है, एक वैल्यू आप ऐसी याद कर लीजिए, एक आपको ये फार्मूला याद कर लेना है जिसको हम लोग कहते हैं लेमी फार्मूला। क्या कहते हैं, लेमी फार्मूला। और इन तीनों का आप बस नाम रख लीजिए, इसको एफ वन कह दीजिए, इसको एफ टू कह लीजिए, इसको एफ थ्री कह लीजिए। अब वैल्यू को सॉल्व करिए।
एफ वन, एफ वन यानी कि ये हम लोग रख लिया है एफ वन की वैल्यू। और देखिए इसके सामने का ये जो थीटा वन होता है, एफ के सामने का जो एंगल होता है, इसके सामने का एंगल यानी ये वाला एंगल, ये वाला एंगल कितना है भाई, साइन नाइन्टी है, आप रख लीजिए। एफ टू, एफ टू आपने इसको लेट किया है यानी थर्टी अपॉन इसके सामने का एंगल राइट कर लीजिए। अगर ये एंगल थर्टी है तो ये पूरा एंगल कितना होगा, वन फिफ्टी हो जाएगा, तो साइन वन फिफ्टी राइट कर लीजिए। और ऐसे ही एफ थ्री यानी कि डब्लू अपॉन क्या है, इसके सामने का एंगल, ये पूरा एंगल आप राइट करेंगे तो कितना हो जाएगा, साइन वन ट्वेंटी हो जाएगा। अब हमें क्या है, यहाँ पूछ क्या रहा है, देखिए यहाँ पे हमें पूछ रहा है वेट क्या होगा और टेंशन क्या होगा। अगर आपसे वेट पूछेगा तो आप इस दोनों को यूज करिए और वेट निकाल लीजिए। वेट निकालने के लिए देखिए यहाँ पे थर्टी है और साइन, साइन वन फिफ्टी की जो वैल्यू आती है वो आती है वन बाई टू। और देखिए यहाँ डब्ल्यू एस और साइन वन ट्वेंटी की जो वैल्यू आती है वो आती है root three by two, root three by two. तो देखिए यहाँ टू से टू कैंसिल हो गया और डब्ल्यू की वैल्यू क्या आ गई, थर्टी रूट थ्री। यानी थर्टी रूट थ्री हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन में, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, थर्टी रूट थ्री। फिर क्या पूछा है, ओ ए में फोर्स, ओ ए में फोर्स यानी एफ वन पूछ रहा है। जब दोस्तों एफ वन पूछे तो हमें इसको और इसको ले लेना है एक साथ। तो देखिए एफ वन इक्वल टू हम लोग लेंगे साइन नाइन्टी की वैल्यू वन आ जाएगी, इसकी वैल्यू लेंगे थर्टी, इसकी वैल्यू हम वन बाई टू निकाल चुके हैं, टू का ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्सटी आ जाएगा, यानी थर्टी रूट थ्री इंटू सिक्सटी। तो आपको केवल ये फार्मूला ऐसे राइट कर लेना है और जो वैल्यू इसमें से पूछा होगा उस वैल्यू को डायरेक्टली फाइंड आउट कर लेना है। मतलब दोनों को आप कंपेयर करिए, आपका आंसर विद इन फाइव सेकेंड आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए ये क्वेश्चन इस समय बहुत ट्रेंड का क्वेश्चन है, हमारे Airforce में सबसे ज़्यादा बार पूछा गया क्वेश्चन है। लैंग्वेज में भी आता है और ऐसे फिगर में करके आता है। मैं फिगर में लेके आया हूँ, लेकिन ऐसे क्वेश्चन लैंग्वेज भी करके आते हैं। क्या करना है देखिए, अगर कोई क्या है, कोई मास आ, आ रहा आ रहा है और किसी ब्लॉक से टकरा रहा है, चाहे किसी भी एंगल पे आए, हमें क्या करना है, इस वाले का हमें एक्स कंपोनेंट ये वाला ले लेना है और जब जा रहा है तब भी हमको एक्स कंपोनेंट ये वाला ले लेना है। एक्स कंपोनेंट के लिए आप लोग क्या लिखते हैं दोस्तों, हम लोग लिखते हैं एम बी कॉस थीटा आने वाला और एम बी कॉस थीटा कौन सा, जाने वाला। और अगर हम दोनों को ऐड कर दें तो two M B cos theta हो जाएगा और थीटा की वैल्यू सिक्सटी गिवन है तो टू एम बी और कॉस सिक्सटी यानी वन बाई टू वैल्यू क्या आ जाती है, एम बी। मतलब एम बी कॉस थीटा और एम बी कॉस थीटा लेना है और वैल्यू देखिए विद इन फाइव सेकेंड हमारी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक इस टाइप का क्वेश्चन जल्दी पूछा जाता है जिसमें कई सारे स्ट्रिंग से ब्लॉक्स क्या होंगे, अटैच्ड होंगे। टेंशन कहीं पे पूछ सकता है आपको, टेंशन टी टू पूछ सकता है, टेंशन टी वन पूछ सकता है, लेकिन यहाँ पे देखिए आपको टेंशन टी वन पूछा हुआ है। अगर मान लेते बाई चांस आपसे टेंशन टी टू पूछता तो टी टू पूछता तो आपको कुछ करना नहीं था। टी टू के लिए डायरेक्टली फार्मूला लगाना होता है, जो मास टी टू से अटैच्ड है, जो मास टी टू से अटैच्ड है उस मास को राइट करना होता है और इनटू एसिलरेशन। मास कितना है भाई, मास कितना है, फाइव है। एसिलरेशन क्या होता है, जो फोर्स हो वो फोर्स को लिखिए, तीनों मास से डिवाइड कर लीजिए, यानी टेन अपॉन तीनों मास से डिवाइड कर लीजिए। तीनों मास कितने हैं भाई, ये तीनों मास, इसको डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा वन और ये आ जाएगा फाइव। अगर टी टू में पूछता तो हमारा टेंशन कितना था, फाइव। टी टू में पूछता, इस वाले रस्सी में अगर टेंशन पूछता तो आता फाइव, लेकिन ये हमसे पूछा हुआ नहीं था, हमसे पूछा है टी वन। हमसे क्या पूछा है, टी वन। तो देखिए अगर दोस्तों टी वन पूछ रहा है तो टी वन से अटैच्ड मास कौन है, ये वाला और ये वाला। तो अब इन दोनों को ऐड करके एसिलेशन से डिवाइड, एसिलरेशन से ऐसे मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो ये देखिए पाँच तीन आठ हो गया, एसिलेशन की वैल्यू टेन अपॉन कितना, two plus three plus five, ये value ten, ten cancel out, answer हमारा कितना आ गया टेन। तो हम ऐसे शॉर्ट ट्रिक का यूज़ करके विद इन फाइव सेकेंड्स क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप यहाँ न्यूटन्स के फार्मूले लगाना स्टार्ट करेंगे तो आपको एटलीस्ट टू से थ्री मिनट्स लग जाएंगे और इतना टाइम हमारे एग्जाम में नहीं रहेगा। तो आप लोगों को ऐसे ही शॉर्ट ट्रिक का यूज़ करना है। और भी ऐसे शॉर्ट ट्रिक जानने के लिए या देखने के लिए हमारे चैनल को लगातार आप देखते रहिए। जय हिंद।